दोस्तों तुम्हें हीरा बनना है या कोईला या तुम्हारी मर्जी है एक मुल्तत में विशेज अंतर ना होते हुए भी परिस्तितिया ऐसा कुछ कर दिखाती है जिससे उसका स्वरू गुण और मुल्य में जमीन और आस्मान का अंतर उत्पन हो जाता है कारबन को ही ले लो वे अमुक इस्तान पर अमुक ताकमान पर हीरा बन जाता है और बहुमुल्य हो जाता है पर यदी वैसी परिस्तितिहां ना मिले तो समानने इसतर में ही बना पड़ा रहने के कारण उसकी उपयोगिता जलाव कोईले के समान नगरने रहे जाती है काजन भी उसी का एक रूप है इसे थोड़ा अच्छी इस्तिती में रहना पड़े तो हीरे जैसा उपयोगी ना सही कोईले की अपेक्चा अधिक मुल्यव्यान अधिक उपयोगी बन जाता है हीरा कार्बन का सरवत्तम सुद्ध रूप है क्रेनाइट उसका निखरा हुआ रूप है फिर कोईला इसके बाद और काजन कोईले भी कैई तरह के होते हैं लकड़ी के मुलायम कोईले और चोकाचुहुले की हलकी फुलकी अवस्चता को पूरा करते हैं पत्थर के कोईले जो क काल खानों और भट्टियों के काम आते हैं दोस्तों सभी मनुष्य यों तो एक ही इस्तर के होते हैं उनकी सारीरी क्रचना एक ही प्रकार की होती है चमडी का रंग आकर्ति में जलवायू के भेच से अंतर पढ़ जाता है पर प्रकर्ति का निरधारण एक ही इस्तर का हुआ इतने पर भी उनके गुण कर्म स्वभाव में जमीन और आस्मान जितना अंतर पायायाता है कोई कीड पतंगों की तरह तुछ और पसुओ जैसा पिछड़ा हुआ जीवन जीते हैं और कितनों की गरिमा इतनी बड़ी चड़ी होती है कि उनके प्रभाव से वाता वरण में भारी हेर फेर परिवर्तन कर सकते हैं संपर्क में आने वाले व्यक्तियों में अपने ही समान इस्तिती में गसीट का ले जाने की चंता कितनों में ही होती है वे स्वैं नहीं गिरते, उठते, वरण अपने साथियों को भी अपनी तरह गिराते और उठाते है, उनकी इतनी पावर होती है, मनुष्य मनुष्य के बीच में पाया जाने वाला यह अंतर, ना तो अक्समात होता है और ना ही जन्मजात होता है और ना इसमें भाग्य और भगवान का कोई भी अत्तक्षेप होता है। बाईयों इसको समझो परिस्तितिया मनुस्य को बनाती और बिगाडती हैं गिराती और उठाती हैं। परिस्तितियों का सर्जन हर व्यक्ति अपनी उत्कंटा, आकांशा और रीति-नीति के आधार पर कर सकता है। और करता भी है। हम चाहें तो यता इस्तिति स्विकार करके कारवन की तरह पड़े रहें। कोईला बनका जलते रहें, अथवा काजल की तरह कालिमा से दूसरों को काला बनाएं। परगती सील मनुस्य से ग्रेनाइट की तरह अपने कर्म कोशन का पड़िचे देते हैं। और उन्नती की उपलब्दियों से लावानवित होते हैं। और दूसरों के भी काम आते हैं। सबसे श्रेष्ट वही आदमी हैं जिनोंने उचा तापमान सुईकार किया। तब साधना से अपने को हीरे की तरह भहमूले बनाया। जहां रहें मुहां का इरियस और गोरग वराया। अपनी पसंदगी की ऐसा ही कोई इस्तिती लोग जान अंजान में सुएम ही चुमते हैं। और उसके अनुसार वैसा ही उठते और गिरते हैं। सफलता और असफलता प्राप्त करते हैं। जीवन को बरबाद या आबाद करते हैं।